प्यारे बच्चों, आप सबका जय महादेव Vidyakul परिवार में स्वागत है। हम लोग शुरुआत करते हैं आज की क्लास का। आज हम लोगों का जो टॉपिक चल रहा था रॉबर्ट नर्सिंग होम में, रॉबर्ट नर्सिंग होम में अभ्यास पर आधारित प्रश्नोत्तर पाठ, उसके विषय में आज हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले आप लोग जो है क्लास को शेयर कर दीजिए अपने साथियों तक, अपने दोस्तों तक, जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए, फिर हम क्लास की शुरुआत करते हैं। ये रॉबर्ट नर्सिंग होम, जैसा आप लोगों ने पढ़ा, मदर टेरेसा, क्रिस्टा हेल्ड कि भारत में रोगियों की सेवा से डॉक्टरी के पेशे में डॉक्टरी के दायित्व को किस तरह से इन्होंने अपने जीवन का अंग बनाया, लोगों की सेवा के लिए रात दिन एक किए, आदि आदि के विषय में हम लोगों ने बातें की। अब जो है हम लोग क्लास या अभ्यास, आज की क्लास जो अभ्यास प्रश्न है उन पर है, प्रश्न उत्तर के विषय में बात करेंगे जो पेपर में पूछे जाते हैं। पहला पैसेज है ये, और पहले पैसेज के बाद, इस पैसेज को पढ़ने के बाद हम लोग जो है क्वेश्चन आंसर की बात करेंगे। तो पहला प्रश्न है, पहला आपका ये गद्यांश है कि नश्तर तेज था, नश्तर तेज था चुभन गहरी, पर मदर का कलेजा उससे अछूता रहा। बोली हिटलर बुरा था, उसने लड़ाई छेड़ी, पर उसमें इस लड़की का भी घर ढा गया, मेरा भी। हम दोनों हम दोनों एक, हम दोनों एक। एक मदर टेरेसा ने झूम में इतने गहरे डूब कर कहा कि जैसे मैं उनके, उनसे उनकी लड़की को छीन रहा था।
और उन्होंने पहले ही दांव में मुझे चारों खाने दे मारा। मदर चली गई, मैं सोचता रहा, मनुष्य मनुष्य के बीच मनुष्य ने ही कितनी दीवारें खड़ी की हैं। ऊंची दीवारें, मजबूत दीवारें, फौलादी दीवारें, भूगोल की दीवारें, जाति की दीवारें, कितनी मनहूस, कितनी नगड़, पर कितनी अजीब। ये है हमारा पैसेज, जिस पैसेज पर आधारित आगे प्रश्नोत्तर दिए हैं। ठीक है, उन हम प्रश्नोत्तर की बात करते हैं और सबसे पहले आता है ये आप रेखांकित अंश की व्याख्या। रेखांकित अंश की व्याख्या मैं आपको बताने जा रहा हूं, बिल्कुल से सावधान होकर के सुनिएगा। लेखक ने लेखक ने अपने मनोभावों को अपने मनोभावों को व्यक्त करते हुए वर्तमान विसंगति वर्तमान विसंगति को को बताते हुए कहते हैं कि आज के समाज में आज के समाज में एक मानव ने एक मानव ने दूसरे मानव के प्रति एक मानव ने दूसरे मानव के प्रति जो जो भेदभाव भेदभाव की दीवारें खड़ी की हैं, चाहे वह भेदभाव जाति के आधार पर हो, धर्म के आधार पर हो, रीति के आधार पर हो, भूगोल की हो, जिसके कारण जिसके कारण एक मानव और दूसरे मानव के प्रेम में, सौहार्द और शिष्टाचार में अवरोध उत्पन्न हुआ है, अवरोध उत्पन्न हुआ है, जिसके कारण जिसके कारण मानव हैं या जिसके उत्पन्न करने के कारण या जिन बाधाओं के उत्पन्न करने के कारण मानव है, प्रकृति नहीं। ठीक है भाई, चलें आगे। चलिए, उपर्युक्त गद्यांश के लेखक एवं पाठ का नाम लिखिए। उपर्युक्त गद्यांश के लेखक एवं पाठ का नाम बताइए भाई। लेखक लेखक कौन है और पाठ का नाम बताइए आप लोग। क्या है लेखक और पाठ का नाम बताइए, जल्दी बताइए। शीर्षक का नाम बताइए, पाठ का नाम बताइए। ठीक है, जल्दी बताइए भाई, इतने दिन से पढ़ चुके हैं हम लोग। ठीक है, लेखक हैं कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर और पाठ का नाम है रॉबर्ट नर्सिंग होम में। ये शीर्षक हो गया भाई। ठीक है, रॉबर्ट नर्सिंग होम ने। अब दूसरा प्रश्न आता है कि मनुष्य मनुष्य के बीच दीवारें किसने खड़ी की हैं? मनुष्य मनुष्य के बीच दीवारें किसने खड़ी की है? तो उत्तर है भाई मनुष्य मनुष्य के बीच, मनुष्य मनुष्य के बीच मनुष्य ने दीवारें खड़ी की हैं। ये हो जाएगा उत्तर। अगला है, लेखक के प्रश्न के उत्तर में मदर टेरेसा ने क्या कहा? लेखक के प्रश्न के उत्तर में मदर टेरेसा ने क्या कहा? वो चीजें नहीं लिखनी है, फौलादी, भूगोल, जाति की नहीं लिखना है। ये पूछा है कि मनुष्य मनुष्य के बीच किसने दीवारें खड़ी की, ये नहीं पूछा कि कौन कौन सी दीवारें खड़ी की। अगर कौन कौन सी दीवारें खड़ी करने का प्रश्न आएगा तब आप बताएंगे कि जात की, संप्रदाय की, भूगोल की, तब ये प्रश्न बनता है। इस प्रश्न का सीधा सा उत्तर होगा कि मनुष्य के मनुष्य मनुष्य के बीच मनुष्य ने दीवारें खड़ी की। ठीक है ना। अब ये अगला प्रश्न आया था, लेखक के प्रश्न के उत्तर में मदर टेरेसा ने क्या कहा। अब देखिए थोड़ा सा चलते हैं वहीं पे, क्या पूछा था ध्यान दीजिएगा कि बोली हिटलर बुरा था, उसने लड़ाई छेड़ी, पर पर उसमें इस लड़की का भी घर ढा गया, मेरा भी, हम दोनों एक। क्या कहा भाई, हिटलर की बात छेड़ी थी लेखक ने, तो मदर ने कहा कि हम हिटलर बुरा था, मैं उसका समर्थन नहीं करती हैं करती हूं, हम दोनों एक हैं। और उसने युद्ध किया, संहार किया, ये अच्छी बात नहीं है, वो बुरा था, गंदा था, दूषित था। तो क्या किया, मदर ने कहा हिटलर बुरा था, उसने लड़ाई छेड़ी, उसमें इस इसका भी घर जल गया। हम दोनों हम दोनों एक, बस इतना ही लिख देते हैं, हम दोनों एक हैं, ठीक है ना। आगे चलते हैं भाई। आगे है, प्रस्तुत गद्यांश में लेखक ने किस बात का संकेत दिया है? प्रस्तुत गद्यांश में, हाँ, हिटलर बुरा था, उसने लड़ाई छेड़ी, उसमें इसका भी घर जल गया, हम दोनों एक। उसके बाद प्रश्न आया है कि प्रस्तुत गद्यांश में लेखक ने किस बात का संकेत किया है? कहने का मतलब यह है कि पूरे गद्यांश का जो अर्थ है, केंद्रीय भाव है, उसको बताना है। पूरे गद्यांश का केंद्रीय भाव है कि मदर जो है, मदर टेरेसा और Christ Held, Mother Teresa, Christ Held, दोनों दोनों के जीवन का एक उद्देश्य है, लोगों की सेवा करना। एक भाव, एक चाव, एक रुचि और एक जगह, भारत में रोगियों की सेवा करना। हिटलर बुरा था, चलो ठीक है, कोई बात नहीं, हिटलर बुरा था, लेकिन इसमें इसका कोई दोष नहीं है। हिटलर ने लोगों को कष्ट दिया, पीड़ा दिया, इससे इसका कोई संबंध नहीं है। ये मानव सेवा के लिए सदैव तैयार है। प्रस्तुत गद्यांश में लेखक ने लेखक ने मानव सेवा के आदर्श सिद्धांत का का प्रतिपादन किया है। कर्तव्यनिष्ठा, कर्तव्य निष्ठा, सेवा भाव, सेवा भाव इसका आधार है। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत? रेखांकित अंश की व्याख्या, गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या उसी समय बता दिए थे जब गद्यांश हम लेकर के आए थे। ठीक है, हाँ ये भी ठीक है, कोई बात नहीं है। आगे चलते हैं, हमारा पैसेज अगला आ गया। अगर कहीं पर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताइए, नहीं तो फिर अगले पैसेज के विषय में हम लोग बात करेंगे। अगर कहीं पे कोई दिक्कत है तो बताइए, कहीं पर किसी को कोई दिक्कत है तो जल्दी बताइए, फिर चलते हैं आगे। ठीक है भाई, चलिए आगे चलते हैं। अगला है कि आदमियों को मक्खी बनाने वाला कामरूप का जादू नहीं, आदमियों को मक्खी बनाने वाला कामरूप का जादू नहीं, मक्खियों को आदमी बनाने वाला जीवन का जा, जीवन का जादू। होम की सबसे बुढ़िया मदर मार्गरेट, कद इतना नाटा कि उन्हें गुड़िया कहा जा सके, पर उनकी चाल में गजब की चुस्ती, कदम में फुर्ती और व्यवहार में मस्ती। हंसी उनकी यूं की मोतियों की बोरी खुल पड़ी और काम यूं की मशीन मात माने। भारत में 40 वर्षों में सेवा में सेवा में रसलीन जैसे और कुछ उन्हें जीवन में अब जानना भी तो नहीं। अब सबसे पहले हम लोग कहाँ आएंगे भाई? ये रेखांकित अंश पे आएंगे, रेखांकित अंश पे आएंगे। ठीक है, रेखांकित अंश की बात कर रहे हैं। चलते हैं। वेरी गुड, ठीक है, अच्छी बात है, क्लियर हो रहा है, कहीं पे कोई दिक्कत होनी भी नहीं चाहिए। समझ में आ रहा है ना? बस सबसे बड़ी चीज है समझ में आना। अगर आप किसी चीज को समझ लिए हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है। तो चलते हैं, कह रहे हैं कन्हैयालाल मिश्र जी, कन्हैयालाल मिश्र जी मदर के गुण विशेषताओं, गुण विशेषताओं आदि को बताते हुए कहते हैं कि मदर के हृदय में उमंग, उत्साह, जोश आदि से युक्त है, से युक्त है, जिसके कारण अपने दायित्व को, कर्तव्य को पूरी ईमानदारी निष्ठा के साथ बिना रुके, आलस्य रहित अपने कर्तव्य को, अपने कर्तव्य को कार्य रूप में परिणित करती रहती हैं, परिणित करती रहती हैं। व्यवहारिक जीवन में, व्यवहारिक जीवन में हंसी खुशी, हंसी खुशी का भाव उनके चेहरे पर सदैव दिखाई देता है। हंसना खिलखिलाना, हंसना खिलखिलाना उनके जीवन का, उनके जीवन का अंग है। अपने कर्तव्य का निर्वहन करने में कभी भी पीछे न हटने वाली, लगातार कर्मयुक्त रहने वाली, और प्रसन्न युक्त रहने वाला, रहने वाली मदर का व्यक्तित्व एवं चरित्र है। ठीक है, ओके, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा भाई। मुकेश यादव जी, लेखक कहता है नहीं, लेखक कहते हैं, ठीक है ना। इतना बड़ा वाक्य आपने लिखा है, क्या लिखेंगे? कहते हैं, ठीक है। कहता लिख देंगे तो थोड़ा सा असम्मानजनक लगता है। और सबसे अच्छा, सबसे अच्छा तरीका ये है कि लेखक न लिख करके सीधे आप नाम लिख दीजिए। लेखक शब्द ऐसा है कि थोड़ा सा कंफ्यूज करता है, भाई कौन ने लिखा है। आप लिखिए सीधे कन्हैया लाल मिश्र, या आप लिख दीजिए प्रभाकर जी ना। इस तरह से लिखेंगे तो बिल्कुल क्लियर संकेत जा रहा है। और अगर आप लिखेंगे लेखक, कौन लेखक, एक लेखक थोड़ी है संसार में, तो डायरेक्ट लिखना है भाई, ठीक है ना। कहीं पे किसी को दिक्कत हो रही है तो बताइए। मुकेश भाई समझ में आई बात आपको? मेरी बात समझ में आ गई? आपने लिखा है, ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन दो बातें, दो बातें आपने नेगेटिव लिखी है, वो नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। चलते हैं भाई आगे। आप कह रहे हैं रेखांकित अंश की व्याख्या जो हमने आपको बता दिया, नीचे प्रश्न दिया है क्या इसमें एक, हाँ, उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए। तो संदर्भ प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड के रॉबर्ट नर्सिंग होम में नामक शीर्षक से उद्धृत है, लिया गया है, जिसके लेखक कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर जी हैं, ये जानते ही हैं। अगला, अगला ये रेखांकित अंश की व्याख्या अभी मैं लिखाते बताते चला आ रहा हूं। उसके बाद है प्रस्तुत गद्यांश के माध्यम से लेखक ने क्या अभिव्यक्त किया है। अभिव्यक्त करना माने बताना। प्रस्तुत गद्यांश का फिर वही केंद्रीय भाव, पूरे गद्यांश का अगर केंद्रीय भाव देखें कि पूरे पूरे गद्यांश का मतलब, अर्थ, निचोड़, सार क्या निकलता है ना, क्या सार निकलता है पूरे पैसेज का, तो बताइए आप लोग।
बताइए, जल्दी बताइए, क्या आपके हिसाब से सार निकलता है पूरे पैसेज का? जल्दी बताइए बेटा। पूरे पैसेज का सार ये निकलता है कि अपने कर्तव्य का पालन, अपने दायित्व का पालन पूरी ईमानदारी और निष्ठा से करना चाहिए। या मदर अपने दायित्व का, अपने कर्तव्य का निष्ठा से पालन करती हैं। ठीक है ना, यही है पूरे का मैसेज। भाई इतना काम करते हैं कि मशीन भी हार मान ले, हंसी खुशी से रहना, ये सेवा तो है ही है, लेकिन सेवा के भाव में भी प्रसन्नता का भाव है। सेवा के भाव में प्रसन्नता का भाव है। अगर दुखी मन से किसी सी, किसी की सेवा ही की, मजबूरी बस किसी की सेवा की, तो फिर क्या मतलब है भाई। डॉक्टर, नर्स, वो जो नौकरी करते हैं उसमें सेवा तो करना है ही है, लेकिन इस उस सेवा को मन का भार समझकर करना ये ठीक नहीं है। हंसी से खुशी से सेवा के कार्य को करना ये सबसे प्रमुख चीज है। अपने कर्तव्य का निर्वहन और कर्तव्य के निर्वहन में खुशी का, प्रसन्नता का संचार, यही सबसे बड़ी बात है। और जो भी नौकरी किया है, जो भी जिम्मेदारी है, ड्यूटी है, उसको प्रत्येक व्यक्ति करता है, उसमें कोई if but है ही नहीं है। जो आप काम कर रहे हैं उसको आपको करना पड़ेगा, जिस बात के लिए आपको पैसे मिल रहे हैं, लेकिन उसमें भी आपका मन लगे, आपको खुशी हो करने में, ऐसा ये बड़ी बात है। यही मदर के जीवन का अंग था। काम तो सब लोग करते हैं, बहुत से लोग वहां रहे होंगे, कहीं दो यही थोड़ी थी, लेकिन अपने कार्य में जब खुशी की अनुभूति हो, अच्छा लगे, वह सबसे बड़ा भाव है। अभी लोग, आप लोगों को कोई काम जब कॉलेज से दिया जाता है, बहुत बार प्रेशर दे करके कराया जाता है कि परसों कॉपी लाना, ये करना, वैसा करना, और बहुत बार आपको हंसी खुशी से भी काम कराया जाता है। तब कैसा लगता है कि चलो ठीक है, तो क्या करना है। और का, कोई कार्य दो प्रकार से होता है। कोई कार्य किससे होता है भाई? दो प्रकार से होता है। क्या होता है? एक तो दबाव से, हाँ, दबाव का मतलब जोर डालना, जिसको प्रेशर कहते हैं आप लोग ना, जिसको कहते हैं प्रेशर, जबरदस्ती करवाना, सजा के भय से कार्य करवाना कि सजा मिलेगी, डंडा चटकेगा। और एक होता है स्वयं से या प्रसन्नता पूर्वक करना, स्वयं से या कर्तव्य निष्ठा की भावना से कि भैया हमारा ये कर्तव्य है, ये हमें करना ही पड़ेगा। हाँ, क्या है भाई? यस, दबाव और अपनी मर्जी से। तो दबाव में काम करने में मजा नहीं आता, अपनी मर्जी में काम करने में मजा आता है। ठीक है, समझ में आ रहा है? बहुत आराम से बोलना चाहिए, सोच समझ के बोलना चाहिए। ऐसा नहीं कि अजीब गजीब कुछ भी बोल देंगे तो फिर तो समस्या हो जाएगी ना। टीचर को तो और बहुत संयमित होकर के बोलना चाहिए। तो अगर बिना बोले बिना समझे बोल देंगे तब तो सब गड़बड़ सड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, आप लोगों ने पढ़ा होगा क्या, ये तराजू तौल कर तब मुख बाहर यान। क्या करना चाहिए? खूब सोच समझ करके बोलना चाहिए, बिल्कुल सही है, ये भी आप सीख लीजिए। हड़बड़ाहट में, जल्दबाजी में कुछ बोल देंगे, अर्थ का अनर्थ हो जाएगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। ऐसी कोई बात नहीं है। बहुत आदर के साथ बोलना चाहिए, प्रेम से बोलना चाहिए, सोच समझ कर बोलना चाहिए, कोई पगलापन नहीं करना चाहिए कि कुछ भी बोल दोगे, अलूल जलूल बोलोगे तो क्या मिलेगा। और जैसा समय हो वैसा बोलना चाहिए ना, देश काल और परिस्थितियों के अनुसार बोलना चाहिए। चलते हैं आगे। चलिए भाई, कहते हैं मदर मार्गरेट कौन थी, लेखक ने उनके व्यक्तित्व का वर्णन किस रूप में किया है? क्या थी भाई? मदर मार्गरेट होम की अध्यक्षा, माने रॉबर्ट नर्सिंग होम की अध्यक्षा और भारत की पुत्री, हाँ, और सेवा करने वाली नर्स थी। और उनका क्या किया, उनका वर्णन, उनके व्यक्तित्व का वर्णन किस रूप में किया है? उनके सौम्य सेवा परक, सौम्य सेवा परक क्या किया है, व्यक्तित्व का वर्णन किया है। ठीक है ना। क्या हेल्प करें भाई आपकी, कौन सी हेल्प करें बताइए? आपकी ही तो हेल्प हो रही है, किसी दूसरे की हो रही है क्या? हाँ, आपकी ही तो हेल्प हो रही है, और क्या हो रहा है ना। आप देखिए, आप अपनी हेल्प करिए तभी आपकी हेल्प कोई कर सकता है। आप लोग ये जानते हैं, मान लीजिए मान लीजिए आप दूसरे से हेल्प मांगते हैं तो उसमें क्या करना होगा? जो हेल्प का मतलब मदद होता है, और मदद का मतलब ये होता है कि जो थोड़ी सी कमी है उसमें हेल्प किया जाए। मदद क्या होता है? मदद का मतलब ये नहीं होता है कि पूरी जिम्मेदारी आप दूसरे के दे दो। मदद का मतलब ये होता है कि भाई आप धीरे धीरे चल रहे हो, उठ बैठ नहीं पा रहे हो, तो हेल्प कर दिया तो आराम से उठ गए, थोड़ा सा हाथ लगा दिया तो खड़े हो गए, ये तो ठीक है। अब इसका मतलब ये नहीं कि तुमको हम अपने कंधे पर बैठा करके घुमाएंगे, ये मदद नहीं होता है, ये मदद नहीं होता है। मदद वो होती है कि आप कुछ करो, हम आपकी मदद कर दें, आपका काम अच्छा हो जाए, और आप कुछ ना करो और कह दो हमारी हेल्प करिए। कैसे हेल्प करेंगे भाई, कैसे मदद करेंगे? मदद करने के लिए मदद मांगने के योग्य भी होना चाहिए ना, ठीक है ना। तो मदद करने के लिए मदद पाने का भी अधिकारी होना चाहिए। चलिए चलते हैं। लेखक ने नर्सिंग होम की मदर मार्गरेट को जादूगरनी की संज्ञा क्यों दी है? क्यों जादूगरनी कहा है बताइए, जल्दी बताइए, जादूगरनी क्यों कहा है? जल्दी करिए।
चलते हैं, शुरू करते हैं। जल्दी बताइए, जादूगरनी इसलिए कहा है कि जो असंभव कार्य है, जादूगर क्या करता है? असंभव को भी संभव बनाता है। असंभव को भी संभव बनाना जादू का काम है। और मदर मार मदर जो है यही थी कि रोते हुए, बिलखते हुए, तड़पते हुए चेहरों में खुशी का संचार कर देती थी। क्या कर देती थी भाई? जो लोग पीड़ित हैं, संतप्त हैं, दुखी हैं, बेचैन हैं, अपनी वाणी से, अपने हाव भाव से, अपने व्यवहार से उनके चेहरे पर खुशी का भाव लाने में समर्थ थी। इसलिए मदर को, इसलिए मदर को क्या कहा है? जादूगरनी या जादू की पुड़िया कहा है। समझ में आ गई बात? असंभव को संभव बनाने की क्षमता मदर के व्यक्तित्व में, मदर के सेवा भाव में, मदर के आचरण में दिखाई देती है। ठीक है, आगे चलते हैं। ये लीजिए, मैंने बहुतों को रूप पाते देखा था, मैंने बहुतों को रूप पाते देखा था, बहुतों को धन से और गुणों से भी बहुतों को पाते देखा था, पर मानवता के आंगन में समर्पण और प्राप्ति का यह अद्भुत सौम्य स्वरूप आज अपनी ही आंखों से देखा, आज अपनी ही आंखों से देखा कि कोई अपनी पीड़ा से किसी को पाए और किसी का उत्सर्ग सदा किसी के पीड़ा के लिए ही सुरक्षित रहे। ठीक है, चलते हैं भाई, अब बताते हैं। अब सबसे पहले इसकी जो इसका जो रेखांकित अंश है उस पर बात करते हैं। सबसे पहले कोई नया नहीं है, सब लोग पुराने हैं ना, सब लोग पढ़िए। पुराना नया क्या होता है? अभी पढ़ोगे समझ में आने लगेगा। एक दो दिन कोई नया होता है ना। अगर हम सबके कमेंट का आंसर देंगे बेटा तो ये आंसर नहीं दे पाएंगे। अब इतने कमेंट आ रहे हैं, जहां आपको दिक्कत हो वो आप पूछिए, हम उसको बताएंगे। अब सबके कमेंट का उत्तर हम कैसे दे सकते हैं? फिर कमेंट पर ही क्लास चलेगी ना। सबके कमेंट का उत्तर नहीं दे सकते हैं, लेकिन जिसका कमेंट ऐसा रहता है कि जिसमें बोलना होता है उसको हम बता देते हैं, बोल देते हैं, जहां पे समझ में नहीं आता है। ये मत सोचिए हम सबके कमेंट को अटेम्प्ट करना चाहते हैं, लेकिन कहीं ऐसा ना हो जाए कि केवल कमेंट ही के विषय में बात होने लगे।
आराम से पढ़ना है, ये मेन उद्देश्य है। और कमेंट सुनना है कि हमारा नाम ले लें, ये कर लें, तो फिर बताओ एक दिन किसी दिन लगाया जाता है, इसीलिए क्लास सबका क्लास। अब वो देखो कोई नेक्स्ट कहता है, कोई कमेंट कहता है, कुछ कहता है। तो हम लोग चलते हैं, हम आपको इसकी रेखांकित अंश की, ठीक है ना, कह रहे हैं कि मैंने बहुतों को रूप पाते देखा था। रूप पाते माने शारीरिक सौंदर्य, रूप पाते माने शारीरिक सौंदर्य। बहुत से लोग शारीरिक सौंदर्य में, बहुत से लोग शारीरिक सौंदर्य में क्या हैं, बहुत श्रेष्ठ हैं, जिनका शारीरिक शारीरिक सुगठन, शारीरिक सुगठन अत्यंत आकर्षक, मनमोहक है। बहुत लोग पैसा कमा लेते हैं, बहुत लोग रूप कमा लेते हैं, धन कमा लेते हैं, बहुत लोग गुणवान हो जाते हैं, लेकिन मानवता के लिए, मानव के लिए, मानवता के लिए इस प्रकार से सेवा भाव को लेखक कहते हैं मैंने आज तक नहीं देखा है। मानवता के प्रति समर्पण, मानवता के समर्पण, लेखक करें मानवता के समर्पण पर आज तक मैंने अद्भुत, अद्भुत माने आश्चर्यजनक, आश्चर्यजनक, सौम्य माने सौम्यता के साथ, सरलता के साथ, सौम्य माने सरलता, सरलता के साथ, प्रेम के साथ मैंने नहीं देखा है। फिर क्या करना है? सरलता के साथ, प्रेम के साथ, सहजता के साथ, शालीनता के साथ, शालीनता के साथ अपने भाव को व्यक्त करने के लिए मैंने आज तक ऐसा व्यक्तित्व मेरे आंखों के सामने नहीं आया है। स्वरूप आज अपनी ही आंखों से देखा हूं। अगर कह दें कि सौम्य अगर शारीरिक रूप से, सौम्य अगर शारीरिक रूप से मैंने देखा है, या सौम्य का जो आकार होता है उसकी हम कल्पना कर सकते हैं, उसको देखा है, तो मदर टेरेसा के जैसे होता है। ठीक है, समझ में आ गई बात। आगे कह रहे हैं उपर्युक्त गद्यांश के लेखक एवं पाठ का नाम। तो भैया लेखक हैं बताइए, और शीर्षक या पाठ, पाठ का नाम जल्दी बताइए, जल्दी से बताइए, कई बार बता चुका हूं।
कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर और रॉबर्ट नर्सिंग होम में, रॉबर्ट नर्सिंग होम में, ठीक है। कहीं पे किसी को दिक्कत है? चलते हैं आगे। प्रायः गुणी व्यक्ति का लोगों पर क्या प्रभाव पड़ता है? प्रायः गुणी व्यक्ति का लोगों पर क्या प्रभाव पड़ता है? गुणवान व्यक्ति क्या करते हैं भाई? दूसरों के दुख को दूर करने का, दूसरों के दुख का दूर करने का गुणवान व्यक्ति क्या करते हैं? प्रयास करते हैं। दूसरे को दुख के दूर करने का प्रयास करना। प्रस्तुत गद्यांश में लेखक ने किस भाव को व्यक्त किया है? प्रस्तुत गद्यांश में लेखक ने सेवा भाव को भाई, हाँ, सेवा भाव को व्यक्त किया है। आगे चलते हैं कि लेखक ने किसके संबंध में विचार व्यक्त किया है? किसके लिए, किसके विषय में किया है भाई? मदर टेरेसा के विषय में। लेखक ने मदर टेरेसा के विषय में उपरोक्त पद्यांश में अपने विचार प्रकट किए हैं। उपर्युक्त गद्यखंड, ठीक है ना, उपर्युक्त गद्यखंड में रेखांकित अंश की व्याख्या जो कि पहले ही आपको बता चुका हूं, ठीक है ना। आगे चलते हैं। ये लीजिए, यह अनुभव कितना चमत्कारी है। यह अनुभव यह अनुभव कितना चमत्कारी है कि यहाँ जो जितनी अधिक बूढ़ी है वह उतनी ही अधिक उत्फुल्ल मुस्कानमयी।
यह किस दीपक की ज्योत है? जागरूक जीवन की, लक्ष्यदर्शी जीवन की, सेवानिरत जीवन की, अपने विश्वासों के साथ एकाग्र जीवन की। भाषा के भेद रहे हैं, रहेंगे भी, पर यह ज्योत विश्व की सर्वोत्तम ज्योत है। ठीक है ना? चलिए भाई, ये है, यहां से ये रेखांकित अंश है, रेखांकित अंश है। रोज तो क्लास आती है बेटा, रोज क्लास आती है और तीन बजे से क्लास शुरू हो जाती है, ग्यारह बजे रात तक क्लास आती है, हर विषय की क्लास आती है, इलेवेंथ की, ट्वेल्थ की, हर विषय की क्लास आती है, इंटर के आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं सबकी क्लास आती है। बस केवल है आपको वॉच करना है, एक दो दिन आप लोग वॉच कर लेंगे तो आपको पता चल जाएगा। ठीक है, चार बजे क्लास रहती है, कभी तीन बजे भी रहती है इलेवेंथ में। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, जब लगातार दस पाँच दिन रहेंगे और बार बार टाइम टेबल भी बताना, आप चले जाएंगे कम्युनिटी पोस्ट पर आप जाएंगे, वहां पे आपको टाइम टेबल भी रखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो कह रहे हैं ये रेखांकित अंश है, इसकी व्याख्या पाठ पढ़ाते समय कई बार किया गया है, थोड़ा सा क्वेश्चन पर बात कर लेते हैं। ठीक है, अब इसको आप लोग अपने से करिएगा। उपर्युक्त गद्यांश का संदर्भ लिखिए, लिख लेंगे क्योंकि गद्यांश का संदर्भ उसी तरह से है। प्रस्तुत कौन सी ज्योति विश्व की सर्वोत्तम ज्योति है? तो कह रहे हैं विश्व की सर्वोत्तम ज्योति कौन सी है भाई? देखिए, पर यह ज्योत, यह ज्योत माने विश्वास और एकाग्रता की ज्योत, कर्तव्य निष्ठा की ज्योत, दुनिया की सबसे बड़ी ज्योति है। लेखक नर्सों का जीवन कैसा बताया है? लेखक ने नर्सों के जीवन सेवा भाव से समर्पित जीवन को रेखांकित किया है। आगे है गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या। गद्यांश के रेखांकित अंश की व्याख्या। अगर कहीं पे किसी को किसी प्रकार का डाउट है, कुछ पूछना चाहते हैं तो बताएं। कहीं पे किसी को जीवन की ज्योति, कभी कहीं पे किसी को कोई प्रॉब्लम है तो जल्दी से बताएं। ठीक है, किसी को कोई दिक्कत है?
चलें फिर भाई आज की क्लास को खत्म किया जाए ना। क्या बताना है, क्या बोल दें, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत? चलिए भाई ठीक है, ओके। आज की क्लास के लिए अब वहां आके देखना, यहाँ क्या अंतर है वहां क्या अंतर है, ये सब समझ में आ जाएगा। दोनों जगह पढ़ो, अपने आप समझ में आ जाएगा ना। चलिए ठीक है, okay, thank you, okay, bye bye.